दोस्तों, अगर आपके घर परिवार में कोई जादू-टोना से परेशान है, भूत प्रेत बाधा से परेशान है, या आपके घर में कोई लंबे समय से ऐसा दुश्मन लग गया है जो आपके घर में हमेशा जादू-टोना करता रहता है और आपको उसका कोई भी पता नहीं चलता है। दोस्तों, आप सोचते हैं कि पता नहीं साला हमारे घर में ऐसा कौन सा शत्रु लग गया है जो हमारे घर में हमेशा जादू-टोना करता रहता है, हमारे सारे काम खराब हो जाते हैं, कोई भी काम नहीं बनता है और हमेशा हम परेशान रहते हैं। और दोस्तों, इसका पता करने के लिए आप तमाम तांत्रिकों का सहारा लेते हैं। हज़ारों रुपए खर्च करने के बाद भी कोई भी तांत्रिक ये क्लियर करके नहीं बताता कि आपके घर में इस व्यक्ति ने आपके घर में जादू-टोना कर दिया है। तो इसी को देखते हुए और आपकी परेशानी को समझते हुए जन कल्याण के लिए मैं आज की इस वीडियो में आपको इसका पता करने का एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे कि आप घर बैठे लाइव प्रूफ पता कर सकते हैं कि hamare ghar me jadu tona करने वाला कौन सा व्यक्ति है और दोस्तों कौन आपके पीछे सदियों से पड़ गया है जो आपको चैन से नहीं रहने देता है। दोस्तों, यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड वीडियो है, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। और दोस्तों, आपसे मेरी एक छोटी सी गुजारिश है, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन दबा देना जिससे कि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी करना जिससे कि आप सभी के साथ आपके दोस्तों का भी भला हो सके। तो दोस्तों, चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, उस जादू-टोना करने वाले का आपको कैसे पता करना है, आप बिल्कुल लाइव प्रूफ समझें और दोस्तों इस वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। इसका पता करने के लिए आपको एक प्लेन कागज़ लेना है। दोस्तों, आप जो देख रहे हैं ये प्लेन कागज़ है और दोस्तों इस प्लेन कागज़ पर आपको ऊपर उन लोगों का नाम लिखना है जिन लोगों पर आपको शक है, चाहे वो आपके घर परिवार का हो, चाहे आपके रिश्तेदार का हो, चाहे आपका पड़ोसी हो। यानी करने वाला तो यही होता है, जादू-टोना कोई करेगा तो कोई बाहर से विदेश से तो आएगा नहीं, करेगा तो घर परिवार का करेगा या कोई रिश्तेदार करेगा या कोई पड़ोसी करेगा। और आपको जिस व्यक्ति पर डाउट हो आप उस व्यक्ति का आप यहाँ पर नाम लिख लें। दोस्तों, चाहे एक व्यक्ति हो, चाहे दो हो, चाहे दस हो, उन सभी का जिन पर आपको शक है उनका सबका आप नाम लिख लें। और दोस्तों, नाम लिखने के बाद में जहाँ मैंने नाम नाम लिखा है वहाँ पर आप अपने उन शक वालों का नाम लिख लें। उसके नीचे और दोस्तों आपको क्या लिखना है आप देख लीजिए, आप लाइव प्रूफ देख लीजिए। इस दोस्तों इसके नीचे आपको क्या लिखना है, जैसे मान लो आपके शक करने वाले चार व्यक्ति हैं और चार व्यक्तियों को आप पता कर सकते हैं कि इनमें चार व्यक्ति में से ऐसा कौन सा व्यक्ति हो सकता है जो hamare ghar me jadu tona करता है। तो दोस्तों, आप नाम लिखने के बाद में फिर आपको ये लिखना है कि आप चारों ऐसी हरकत करना बंद कर दो। दोस्तों समझना, ये बहुत ही चमत्कारी शब्द हैं जो मैं इसमें लिख करके बता रहा हूँ। आप चारों ऐसी हरकत करना छोड़ दें वरना आपका वो हाल होगा जो कयामत के दिन होता है। दोस्तों, इतना लिखने के बाद में आपको नीचे 444 लिख देना है।
दोस्तों, ये बहुत ही बेस्ट तरीका है और इसका प्रयोग मैंने बहुत सी बार किया है। दोस्तों, इतना लिखने के बाद में और आप इसको इस तरीके से फोल्ड कर दें और फोल्ड करने के बाद में दोस्तों आप रात को जहाँ भी सोएं, चाहे मकान में, दुकान में, घर में या छत पर, कहीं भी आप सोएं, तो दोस्तों ये विशेष ध्यान रखना है, यह कार्य आप किसी भी दिन कर सकते हैं, मगर रात्रि के समय किसी भी समय कर सकते हैं। आपको जिस दिन ये प्रयोग करना है उस दिन आपको ज़मीन पर सोना है। दोस्तों, ज़मीन पर सोते हुए और आप इसे अपने सिर के नीचे रख लें और दो अगरबत्ती भगवान विष्णु का ध्यान धरते हुए, उनका स्मरण करते हुए और आप उनसे रिक्वेस्ट करिए कि भगवान hamare ghar me ऐसा कौन सा शत्रु है जो hamare ghar me jadu tona करता है, हमें हमेशा से परेशान करता है। इतनी रिक्वेस्ट करते हुए और उनसे कहें कि हमें रात को स्वप्न में वो व्यक्ति को साफ दिखा दें जो व्यक्ति hamare ghar me jadu tona करता है। तो दोस्तों, आप इसे तकिया के नीचे दबा लें और दो अगरबत्ती लगा करके गिलास में रख लें और या आलू में लगा दें, आप अपने पास में ही रख लें दो अगरबत्ती जला के।
अगरबत्तियों को आप चाहे।
और दोस्तों, आप इसे तकिया के नीचे दबा करके सो जाएं। दोस्तों, सोने के बाद में रात्रि को जब आप सो जाएंगे और सोने के बाद में आपको जब कोई भी सपना होगा और जब इस प्रयोग को करेंगे तो आपको 100% सपना होगा। दोस्तों, सपने में वो व्यक्ति आपको लाइव प्रूफ देखेगा, आपकी आंखों के सामने दिखेगा जिसने आपके घर में जादू-टोना किया है, आपके घर को तबाह किया है, आपको जो हमेशा से परेशान करता है। दोस्तों, जो इन लोगों के जो नाम लिखे हैं आपने, उन्हीं में से वो व्यक्ति आपके बिल्कुल सामने होगा और ये भी आपको लाइव प्रूफ दिखेगा कि वो व्यक्ति किसी तांत्रिक द्वारा करवा रहा है या उसके पास जा रहा है या खुद ही इस प्रयोग को कर रहा है। दोस्तों, ये भी आपको लाइव प्रूफ दिखेगा। ये 100% गारंटी के साथ कहता हूँ दोस्तों, ये बहुत ही बेस्ट तरीका है। दोस्तों, जो लोग जादू-टोना से परेशान हैं उनके लिए मेरे चैनल पर बहुत सारे वीडियो ऐसे हैं जिनको देख करके भूत प्रेत बाधा से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में केवल मैंने भूत प्रेत और जादू-टोना करने वाले का पता करने के लिए ये वीडियो बनाया था। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।